नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel P C S N P Tech में। दोस्तों आज हम देखेंगे कैसे आप P C S N P retail billing software का यूज़ करके किसी भी Supplier को कैसे क्रिएट करेंगे। जो भी Supplier है जिससे आप गुड्स परचेज करते हैं तो उसको आप कैसे क्रिएट करेंगे P C S N P retail billing software में। चलिए देखते हैं। मास्टर में जाएंगे, entity master, entity master menu में क्लिक करके आपको ऑप्शन दिखा होगा क्रिएट Supplier. क्रिएट Supplier पर क्लिक करेंगे। क्रिएट Supplier पे क्लिक करने के बाद Supplier क्रिएशन का फॉर्म ओपन होगा। यहाँ पे ऑलरेडी Supplier कोड अपने आप आएगा, यानी कि आपको Supplier कोड की एंट्री नहीं करनी है, वो ऑटो इंक्रीमेंटेड है, वो अपने आप डिस्प्ले होता जाएगा। उसके बाद Supplier का नाम डाल देंगे, उसका डेजिग्नेशन हो तो वो डेजिग्नेशन यहाँ पे डाल सकते हैं। जो भी एम्प्लॉयज़ उसमें से आपको डिलीवरी करने आता है तो उसका डेजिग्नेशन डाल सकते हैं। एड्रेस डाल देंगे Supplier का, city name, state, state code, state type, intra या इंटर है, कंट्री नेम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, pin code, mobile number, phone number, email I D, website, G S T registration type, supplier type और उसका ओपनिंग बैलेंस, ये सब आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जैसे मैं एक Supplier कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ तो ये Supplier है, यहाँ पे Supplier की सिर्फ Supplier नेम एंटर है और इंफॉर्मेशन आप फिलअप कर सकते हैं, like state type, supplier type, G S T registration type, phone, mobile number अगर आपने डालना हो तो मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। Website भी यहाँ पर आप डाल सकते हैं। Supplier की ईमेल आईडी अगर हो तो वो भी आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। सिटी डाल सकते हैं, स्टेट डाल सकते हैं, स्टेट कोड एंटर कर सकते हैं। और इतनी सब एंट्री करने के बाद आप इसे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद अगर इनसे रिलेटेड इस इन Supplier से रिलेटेड अगर और भी कोई इंफॉर्मेशन है जो आप डालना चाहते हैं तो Supplier सेलेक्ट करने के बाद दूसरी टैब में जाएंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे टिन नंबर डाल सकते हैं या जीएसटी नंबर डाल सकते हैं, सीएसटी नंबर डाल सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर है वो डाल सकते हैं, delivery term, payment terms define कर सकते हैं, परचेस ऑर्डर में कोई नोट्स बाय डिफॉल्ट देना हो तो वो आप यहाँ टाइप कर सकते हैं, रिमार्क टाइप कर सकते हैं। उसके बाद अगर इनसे रिलेटेड कोई आइटम्स हैं जो हमने सेट किए हैं वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएंगे। तो उसका ट्रेड मार्जिन और स्कीम यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप ट्रेड मार्जिन डालेंगे तो आप ट्रेड मार्जिन डाल सकते हैं।
स्कीम अगर है तो स्कीम डाल सकते हैं। उसके बाद अदर्स में भी ऑप्शंस दे रखे हैं, lead time date, due due period date जो है वो डाल सकते हैं। सेल्स पर्सन कौन है उसका नाम डाल सकते हैं, जो सेल्स पर्सन यानी जो आपको डिलीवरी करने आ रहा है या जो आपसे ऑर्डर लेके जाता है उसका नाम यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। क्रेडिट लिमिट डाल सकते हैं, किस <clears throat> year से एस्टेब्लिश्ड है ये फर्म तो उसकी डेट भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो इतनी सारी क्वालिटी सर्टिफिकेशन कोई हो तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। रेफरेंस किसी ने दिया हो Supplier का वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन आप किसी भी Supplier से रिलेटेड एंट्री कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a nice day.